Hello everyone, I am Aditya and welcome to our online learning platform. आज के इस वीडियो में हम मौलिक अधिकारों के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये हमारा पॉलिटी का सिक्स्थ वीडियो है, यानी छठवां वीडियो है। ठीक है, इसके पहले हम पांच वीडियोस आप तक पहुंचा चुके हैं और मुझे उम्मीद है कि आपने उन वीडियोस को अच्छे तरीके से देखा होगा और समझा होगा। ये हमारा मौलिक अधिकार का पहला वीडियो है, यानी कि पार्ट वन वीडियो है। ठीक है, इसके बाद हम अगले पार्ट में कुछ और मौलिक अधिकारों के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए हम जानते हैं कि Fundamental Rights हैं क्या, कितने तरीके के Fundamental Rights हैं वर्तमान में। जब संविधान लागू हुआ था तो उस समय कितने Fundamental Rights थे, मौलिक अधिकार थे, इन सब बातों पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए विदाउट एनी डिले हम अपनी चर्चा को शुरुआत करते हैं। आइए देखिए, यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिख रहा होगा Fundamental Rights of Indian citizens. यहाँ पे आपको ये प्रियम्बल दिख रहा होगा, ये आपको कॉन्स्टिट्यूशन बुक दिख रही होगी और ये लॉ से रिलेटेड चीज़ है जिसको हम हिंदी में लॉ का हथौड़ा भी बोलते हैं। ठीक है, आप सब जानते भी होंगे। तो इस पूरे पिक्चर से आपको एक इमेज दिख रही होगी, मतलब एक इंस्पिरेशन मिल रहा होगा, एक चीज़ कुछ ना कुछ समझ में आ रही होगी कि जो Fundamental Rights है वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए विदाउट एनी डिले हम अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये हमारे दिमाग में आनी चाहिए कि Fundamental Rights है क्या, यानी कि मौलिक अधिकार क्या होते हैं। ठीक है, देखिए एक सिंपल सा इसका मैं डेफिनेशन बना आपको बता सकता हूँ कि Fundamental Rights are the basic human rights enshrined in the constitution of India which are guaranteed to all citizens. कहने का मतलब यह है कि जो मौलिक अधिकार हैं वह मूलभूत मानव अधिकार हैं जो कि भारतीय संविधान में निहित हैं और वह सभी नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं या वह सभी को प्रदत्त हैं या उनको मिलती हैं, आप ऐसे समझ सकते हैं। ठीक है, they are applied without discrimination on the basis of race, religion, gender etcetera. यानी कि ऐसा है कि ये जो है ये सभी पर एक समान लागू होते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी को जाति के आधार पर, किसी को वंश के आधार पर, किसी को लिंग के आधार पर, ऐसा कोई यहाँ पे भेदभाव नहीं किया जाता है। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। Significantly Fundamental Rights are enforceable by the courts certain to subject to certain conditions. ये जो मौलिक अधिकार हैं यह न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय होते हैं, समझ रहे हैं आप। जैसे कुछ केसेस में सर्टेन कंडीशंस होती हैं जिसके अंतर्गत ये न्यायालय द्वारा जो है ये प्रवर्तनीय होते हैं। जो कुछ स्पेशल केसेस होते हैं जहाँ पे मौलिक अधिकार नहीं आते हैं, जैसे आते हैं लेकिन वहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, ये बिल्कुल एब्सोल्यूट नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे जो है आप एक टर्म यूज कर सकते हैं कि ये बिल्कुल जो Fundamental Rights हैं वो एब्सोल्यूट नहीं होते हैं, यहाँ पे भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। ठीक है, जैसे आर्मी के केसेस में है और बहुत सारे केसेस में है। अब ऐसा नहीं है कि कोई कोई इंडिविजुअल लिबर्टी के लिए जो है ये बेहतर हो लेकिन सोसाइटी के लिए अच्छा ना हो। तो ये आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो ये जो है यहाँ पे एक इंडिविजुअल लिबर्टी और सोशल कंट्रोल के बीच में एक बैलेंस है मौलिक अधिकार में, ठीक है। ये यहाँ पे आप इसको ये बात बिल्कुल ध्यान रखना होगा। उसके बाद बात करते हैं तो ये भारतीय संविधान के पार्ट थ्री में है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा आर्टिकल है यहाँ पे, तो अनुच्छेद 12 से 35 तक में मौलिक अधिकार निहित है या वर्णित है, ठीक है। अब देखिए इस पार्ट को, यानी जो थर्ड पार्ट है, इसको हम क्या कहते हैं, Magna Carta of Indian constitution कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे ब्रिटेन का जो संविधान है उसका जो एसेंस है, सार है, उसको हम क्या कहते हैं, मैग्ना कार्टा कहते हैं। वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वहाँ के लिए। ठीक उसी प्रकार हमारे यहाँ हमारे भारतीय संविधान में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, मैग्ना कार्टा। इसलिए हम इसे क्या जो हाँ मौलिक अधिकार है वो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं कि Magna Carta of Indian constitution. मुझे उम्मीद है आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और है कि एक पॉइंट ये आता है कि जो हमारा भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार है वो कहाँ से इंस्पायर्ड है या कहाँ से प्रेरित है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको सोर्स में बताया था, जब मैं सोर्सेज ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपको बताया था तो उस टाइम मैंने बताया था कि ये कहाँ से लिए गए हैं, ये लिया गया है यूएसए से, ठीक है। ये कहाँ से लिया गया है, यूएसए से। तो आप इसको नोट कर लेंगे, आप बिल्कुल दिमाग में बैठाए रहेंगे, ठीक है। अब इसके हम आगे चलते हैं। अब देखिए, अब एक चीज़ और है कि ओरिजिनली जब संविधान बना था तो उस टाइम कितने थे, सात मौलिक अधिकार थे, ठीक है। लेकिन वर्तमान में कितने हैं, तो वर्तमान में छः मौलिक अधिकार हैं। ये बात आपको बिल्कुल ध्यान रख में रखना है। ये क्वेश्चन भी आता है कि वर्तमान में कितने हैं और जब संविधान बना था तब कितने थे। अब एक अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट ये आ जाता है कि right to property has been removed. ये जो संपत्ति का अधिकार है इसको Fundamental Rights में से हटा करके इसको कहाँ रखा गया है, वर्तमान में लीगल राइट, ये कानूनी अधिकार है, ठीक है। किस आर्टिकल के अंतर्गत है, अनुच्छेद 300 क के अंतर्गत, यानी आर्टिकल 300 ए के अंतर्गत। अब देखिए इसे कब हटाया गया था मौलिक अधिकार में से, तो ये चौवालीसवां संशोधन हुआ था, ठीक है। जो चौवालीसवां संशोधन हुआ था 1978 में, 1978 में, उसके तहत जो है ये हटाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चार पॉइंट याद रखने हैं। राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है, ये क्या है, वर्तमान में फंडामेंटल राइट नहीं है। ये क्या है, वर्तमान में लीगल राइट है, क्या कहते हैं हिंदी में, कानूनी अधिकार। और कौन से आर्टिकल में है, तो ये आपका आर्टिकल हो जाता है इंपॉर्टेंट 300 ए। किस अनुच्छेद, किस भारतीय संविधान के संशोधन द्वारा हटाया गया है, तो ये चौवालीसवें संशोधन द्वारा हटाया गया है। ये चौवालीसवां संशोधन कब हुआ था, तो 1978 में हुआ था। तो इन सभी पॉइंट्स को आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए और बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे, ठीक है। नोट मैंने फिर एक बार आपको मेंशन कर दिया यहाँ पे कि right to property is now a legal right. वर्तमान में क्या है ये, आप बिल्कुल ध्यान से याद रख लीजिए, लीगल राइट है, कानूनी अधिकार है, मौलिक अधिकार नहीं है, ठीक है। अब चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम एक बार और थोड़ा सा समझते हैं कि why are they called fundamental rights, इन्हें मौलिक अधिकार क्यों कहा जाता है, तो इसके पीछे भी कुछ रीजन्स आप समझ लीजिए। पहला रीज़न तो यह आता है कि they are enshrined in the constitution which guarantees them, ये संविधान में निहित हैं जो कि एक गारंटी प्रदान करता है, ठीक है, एक सभी नागरिकों को कि आपको ये बिल्कुल मिलेगा, कोई भेदभाव नहीं होगा, ठीक है। और देखिए दूसरी चीज़ ये है कि they are justiciable enforceable by courts, ये जो है न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय भी है। अगर कहीं उल्लंघन होता है तो आप न्यायालय में कोर्ट में जाकर के इसके विरुद्ध शिकायत भी कर सकते हैं। In case of violation a person can approach a court of law, वही बात जो मैंने आपको बताई। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं। कैसे इंपॉर्टेंट हैं? ये जो Fundamental Rights हैं वो एक व्यक्ति के जो ऑलराउंड डेवलपमेंट है, material development, intellectual development, moral development, spiritual development, ये सभी प्रकार से इंपॉर्टेंट है। आप हिंदी में समझ भी समझ सकते हैं, जैसे जो मूल अधिकार हैं वो व्यक्ति के भौतिक जैसे सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक तथा अनैतिक बात करिए तो धार्मिक और आध्यात्मिक विकास के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए इसे फंडामेंटल राइट कहा जाता है, मौलिक अधिकार कहा जाता है। अब मुझे उम्मीद है कि आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब देखिए अब हम आगे चलते हैं। अब देखिए अब हम बात करते हैं कि कुल जो लिस्ट है हमारे यहाँ, यानी कि कितने मौलिक अधिकार हैं। ये देखिए आपको स्क्रीन पर लिस्ट दिख रही होगी। राइट टू इक्वालिटी है आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18, जो ये समानता का अधिकार है वो अनुच्छेद 14 से 18 तक है। राइट टू फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है, तो अनुच्छेद 19 से 22 तक है। फिर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन ये कहाँ से कहाँ तक है, यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो अनुच्छेद 23 से 24 तक है। Right to freedom of religion यानी ये क्या है, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है, अनुच्छेद 25 से 28 तक है। फिर अगर हम बात करें संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, कल्चर एंड एजुकेशनल राइट्स, ये कहाँ तक कहाँ तक है, तो अनुच्छेद 29 से 30 तक है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार यानी राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, ये कहाँ पे है, अनुच्छेद 32 में है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम चार राइट्स के बारे में देखेंगे, समझेंगे और कुछ चीज़ों को जानेंगे, ठीक है। बाकी के ये दो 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 राइट्स हैं इनको हम सेकंड पार्ट के वीडियो में हम समझेंगे और कुछ क्वेश्चंस भी वहीं पे देखेंगे, ठीक है। तो आइए चलिए विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। देखिए अब आपके मन में ये भी आ रहा होगा कि जब ये अनुच्छेद 12 से आपको कहाँ तक देखने थे, 35 तक देखना था, ठीक है। तो आपके मन में ये आ रहा होगा कि मैंने 14 से बताया, ते, हाँ 14 से मैंने बिल्कुल आपको बताया, तो 12 और 13 में क्या है। तो देखिए जो अनुच्छेद 12 है उसमें क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसमें जो है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट समटाइम्स कभी-कभी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, कभी-कभी एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। तो ये क्या है, डेफिनेशन ऑफ स्टेट है इसमें, ठीक है। यानी क्या है, इसमें जो हमारा राज्य है उसकी परिभाषा दी गई है। अब देखिए ये ये बहुत वाइड है, ठीक है। अब जैसे देखिए हम स्टेट यहाँ क्या कह सकते हैं, कि जो हमारे यहाँ सरकार है या संसद है, ठीक है, ये हमारे यहाँ क्या है, ये स्टेट है। अब देखिए, अब जैसे एग्जीक्यूटिव है या फिर हमारा legislative organ of the union government हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, ये सब हमारे क्या है, स्टेट है। ये बहुत ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा आपको समझने में दिक्कत हो सकती है, बट मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए, उसके बाद अगर जैसे राज्य स्तर पर चले आइए तो राज्य स्तर की जो गवर्नमेंट है वो भी है, उसके बाद जो राज्य स्तर की विधायिका है वो है, राज्य स्तर की जो एग्जीक्यूटिव है या फिर उसके लेजिस्लेटिव ऑर्गन अगर राज्य स्तर के भी हैं तो ये सभी स्टेट में आते हैं। अब जैसे ऑल लोकल अथॉरिटीज़ हैं, जैसे आपकी म्यूनसिपैलिटीज़ है, पंचायत है, जिला की कोई बोर्ड हो आपका, या फिर कोई इम्प्रूवमेंट के लिए ट्रस्ट कोई बना हो, ये सभी स्टेट के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें एल आई सी हो गई आपकी, ओ एन जी सी हो गया, ऐसे बहुत से स्टैचुरी बॉडीज़ हैं वो जो कि क्या हैं, एक स्टेट हैं, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं बात करूँ, अगर जैसे मान लीजिए कोई एजेंसी है, प्राइवेट एजेंसी ही क्यों ना हो, अगर वो राज्य के इंस्ट्रूमेंट के रूप में काम कर रही है, राज्य के के रूप के एक से संबंधित होकर के काम कर रही है, तो वो भी जो है स्टेट के अंतर्गत आती है। तो कहने का मतलब ये है कि डिफिनीशन ऑफ स्टेट ये बहुत ब्रॉड है, ठीक है। तो आपको बहुत डिटेल में नहीं जाना है, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ना है। अदरवाइज़ अगर Fundamental Rights को आप बहुत डिटेल में पढ़ने लगेंगे तो आपका बहुत टाइम जो है वो कंज्यूम होगा। मैं मानता हूँ रियली ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं, आर्टिकल 13 की बात करते हैं, लॉज इनकंसिस्टेंट विथ और derogation of the fundamental rights, ठीक है। यहाँ के कहने का मतलब ये है कि जो लॉज जो हैं वो इनकंसिस्टेंट हैं, ठीक है, या फिर derogation of any fundamental rights. अब देखिए, कहने का मतलब ये है कि वो जो है, जैसे मान लीजिए कोई लॉ है वो इनकंसिस्टेंट है या फिर डेरोगेशन है, यानी कि अगर बात करता है वो Fundamental Rights से एक तरीके से वैध नहीं है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, जैसे मान लीजिए कोई चीज़ है जो बहुत डेरोगेटरी है, आप समझ रहे होंगे डेरोगेटरी मतलब मतलब एक तरीके से सही नहीं आपको दिख रहा है वो Fundamental Rights के एंगल में, तो वो क्या हो जाएगा, अपने आप ही जो वो है अवैध हो जाएगा, ठीक है, वॉइड हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि वह स्वतः ही वो मतलब कि इफेक्टिव नहीं होगा, कहने का यही मतलब है, ठीक है। ये दोनों आर्टिकल जो है थोड़े से आपको टफ लग सकते हैं, इसके लिए आपको थोड़ा डिटेल में पढ़ना होगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि आपको यहाँ पे अब बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ राइट टू इक्वालिटी के बारे में, समानता का अधिकार क्या है, ठीक है। देखिए, समानता का अधिकार 14 से 18 तक है, आप सब जानते हैं, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। अब पर्टिकुलर आर्टिकल वाइज हम बात करते हैं। तो देखिए, जो 14 में है, अनुच्छेद 14 में है equality before law and equal protection of laws, यानी विधि के समक्ष समता एवं विधियों का समान संरक्षण। अब इसमें मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, आपको बस इतना ही याद रखना है। आपको मैं अगले वीडियो में ट्रिक बताने की भी प्रयास करूंगा, ठीक है। मेरे पास ट्रिक है बट मैं हमेशा से इस पे फोकस नहीं करता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप चीज़ों को एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ेंगे तो आपको ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपल वे में ही और ज़्यादा दिनों तक याद रख पाएंगे।
उसके बाद मैं बात करता हूँ आर्टिकल 15 में। तो आर्टिकल 15 में क्या है, prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, यानी कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है। समझ रहे हैं आप, यानी कि किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा, ठीक है। जैसे इक्वल, ये इक्वलिटी की बात करी गई है तो चाहे वो देश का राष्ट्रपति हो, चाहे वो देश का एक आम नागरिक हो, सभी जो है विधि के समक्ष समान हैं, ठीक है। यही बात की गई है इक्वलिटी बिफोर लॉ में। और जब हम आगे आते हैं तो यहाँ पे प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन की बात की गई है कि भेदभाव नहीं होगा, चाहे आप कहीं भी जन्मे हुए हों, आप किसी भी धर्म के हों, किसी भी मूल वंश के हों, किसी भी जाति के हों, आपके साथ भेदभाव नहीं होगा। अब वर्तमान में क्या हो रहा है, अब इसका बात तो मैं नहीं कुछ कह सकता, बट देखिए कुछ जगहों पे होता है, लेकिन जो संविधान है वो एक हमारे एक आइडियल सोसाइटी की बात करता है कि बिल्कुल एक बेहतर तरीके से हमारी चीज़ें जो हो वो संचालित हों, ठीक है। तो यानी कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध की बात की गई है। आर्टिकल 16 में आते हैं। अब देखिए इसमें क्या है कि equality of opportunity in matters of public employment. अब ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता की बात की गई है। जो पब्लिक गवर्नमेंट है, जैसे आप रिजर्वेशन देखते होंगे तो ये थोड़ा सा एक्सेप्शन है रिजर्वेशन, आप ऐसे समझ सकते हैं कि उसमें बहुत डिटेल में नहीं जाना है, वहाँ पे भी एक लंबी डिबेट है, तो आप नॉर्मली समझ लीजिए कि equality of opportunity in matters of public employment ये किस आर्टिकल में है, आर्टिकल 16 में है, ठीक है। और देखिए कई चीज़ें आपको यहाँ पे थोड़ी कंट्राडिक्टरी लग सकती हैं कि वर्तमान में ऐसे है लेकिन ऐसे, लेकिन आपको अगर बहुत डिटेल में जाएंगे तो आप जितना ही डिटेल में जाएंगे उतना ही कंफ्यूज होंगे, तो आपको बहुत डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है। अब आइए आर्टिकल 17 की बात करते हैं, abolition of untouchability and prohibition of its practice. यहाँ पे किसकी बात करी गई है, अस्पृश्यता का अंत की बात की गई है, ठीक है। जो छुआछूत की बात करी जाती थी पहले के समय में, अगर आज भी कहीं हो तो वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अगर आज भी कहीं है तो उसका उन्मूलन होना ही होना चाहिए, ठीक है, इसकी बात की गई है। पहले के समय में तो ये विद्यमान था, इसमें हम सभी सहमत हैं। अब अट्ठारहवें आर्टिकल की तरफ आते हैं, abolition of titles except military and academic. क्या बात करी गई है यहाँ पे अट्ठारहवें में कि उपाधियों का अंत। अब इसमें एक्सेप्शन क्या है, मिलिट्री, जो मिलिट्री के पर्सनल्स हैं, जो एकेडमिक्स हैं, उनके लिए यहाँ पे एक्सेप्शन मिला हुआ है, उनको जो छूट मिली हुई है, ठीक है। उपाधियाँ जैसे हैं वो जो है उन उपाधियों का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप देखते होंगे मिलिट्री में कुछ लोग ब्रिगेडियर का यूज़ करते हैं, ब्रिगेडियर ये है, जैसे मान लीजिए for an example brigadier P N Singh या फिर कोई भी आपको ब्रिगेडियर दिख रहे हैं तो अपने आप नाम के आगे वो उपाधि का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, उसकी बात की गई। अब जैसे कुछ लोगों को आप देखते होंगे डॉक्टर करके यूज़ करते हैं, डॉक्टर जो भी सिंह हैं आपके, ठीक है, या फिर डॉक्टर ये जो भी है आप नाम समझ रहे होंगे। जैसे कोई भी व्यक्ति है तो अपने नाम, नाम के आगे जो है वो प्रोफेसर लगाता है, डॉक्टर लगाता है, इन सभी की बात की गई है, तो वो जो है उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स की जब बात करी जाती है तो उनमें ये एक्सेप्शन में है, ठीक है, लेकिन उपाधियों का अंत की बात की गई है। आइए अब हम आगे चलते हैं। राइट टू फ्रीडम, आपको ये एक इमेज दिख रहा होगा बिल्कुल अच्छी तरीके से, यहाँ पे स्वतंत्रता की बात की गई है। अब अनुच्छेद 19 हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए इसमें क्या बात करी गई है, protection of certain rights regarding freedom of speech, expression etcetera, ठीक है, की स्वतंत्रता की बात की गई है। अब इसके बारे में मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा बताता हूँ। इसके अंतर्गत छः राइट्स आते हैं, आपको बिल्कुल स्क्रीन पे दिख रहा होगा सिक्स राइट्स। अब देखिए मैं स्टार्टिंग करता हूँ यहाँ से, right to speech and expression, ठीक है, ये किस में आता है, यानी कि जो वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है ये अनुच्छेद उन्नीस ए उन्नीस एक ए में आता है, ठीक है, यानी उन्नीस एक को भी आप कह सकते हैं। उसके बाद किसकी बात करी जाती है, right to assemble peacefully and without arms, यानी किसकी बात करी गई है कि शांतिपूर्ण हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार है आपको, कि आप कहीं भी शांतिपूर्ण तरीके से सम्मेलन कर सकते हैं, वहाँ पे आपके पास हथियार नहीं होना चाहिए, कहने का मतलब ये है। तो ये किसमें है, अनुच्छेद उन्नीस एक बी में, ठीक है, यानी अनु, अनुच्छेद उन्नीस एक बम भी कह सकते हैं आप इसे। अब ये क्या है, राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस और यूनियंस और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, यानी आपको जो है संगम या संघ या सहकारी समिति बनाने का अधिकार आपको प्राप्त है अनुच्छेद उन्नीस ए सी में, ठीक है। उसके बाद बात करी जाती है यहाँ पे right to move freely throughout the territory of India, यानी कि क्या किसकी बात करी जा रही है कि भारत के जो राज्य क्षेत्र हैं उसमें आप अबाध संचरण का अधिकार आपको प्राप्त है, आप कहीं भी जा सकते हैं, ठीक है। जैसे आप अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आप केरला जा सकते हैं, केरला के हैं तो यूपी आ सकते हैं, ऐसे चीज़ें आपको बिल्कुल प्राप्त हैं, एक स्वतंत्रता का ये अधिकार है आपके पास, ठीक है। उसके बाद करी उसके बाद बात करी जाती है right to reside and settle in any part of the territory of India, ठीक है, यानी कि यहाँ पे किसकी बात की गई है, यहाँ पे बात की गई है कि भारत के किसी भाग में निवास करने व बसने का अधिकार आपको प्राप्त है, आप कहीं भी जाकर बस सकते हैं, किसी भी राज्य में आप रह सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पहले क्या हुआ करता था, एक इसका एक्सेप्शन था जम्मू कश्मीर, लेकिन अब उसको हटा दिया गया है, यानी कि जो वहाँ पे एक बाधक था अनुच्छेद तीन सौ सत्तर आर्टिकल थ्री सेवेंटी, उसको हटा दिया गया है, तो अब ऐसी समस्याएं पूरे देश में कहीं भी नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगले राइट की, तो right to practice any profession और to carry on any occupation, trade और बिजनेस, यानी किसकी बात की गई है कि कोई भी आजीविका व्यवसाय या व्यापार करने का अधिकार आपको प्राप्त है, आप कोई भी आजीविका चलाने के लिए व्यवसाय कर सकते हैं, उसमें कोई आपको बहुत समस्या नहीं होनी चाहिए, आपके पास ये अधिकार मिला हुआ है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये जो छः राइट्स थे यानी कि जो छह अधिकार हैं अनुच्छेद 19 के तहत वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। ठीक है, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। अब देखिए, अब हम आगे बात करते हैं अनुच्छेद 20 में। ठीक है, अनुच्छेद 20 में क्या है, protection in respect of conviction for offences. किसकी बात करी गई है यहाँ पे कि जैसे किसकी बात करी जा रही है, यहाँ पे बात करी जा रही है कि अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। अब जैसे देखिए, आपके लिए एक ये चीज़ दिख सकता है कि आपको तीन पॉइंट भी दिख रहा होगा। जैसे कहने का मतलब यह है कि जैसे no ex post facto law है, उसके बाद बात आती है नो डबल जियोपार्डी है, फिर आपको नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन है, ये सभी चीज़ें भी आपको दिख रही होंगी। ये तीनों पॉइंट मैंने स्पेशली मेंशन किया है, आपसे पूछा नहीं जाता है, बट अगर कभी आप लॉ के लिए एग्ज़ाम देने जाएंगे तो वहाँ पे आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, तो जो भी अगर लॉ के लोग पॉलिटी इस तरीके से पढ़ना चाहेंगे तो वो उन लोगों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब देखिए, नो एक्स पोस्ट फैक्टो का मतलब ये होता है, आपको मैं सिंपली आपको बताता हूँ कि no ex post no ex post facto law का मतलब ये है कि no person shall be convicted of any offence except for violation of a law in force at the time. समझ रहे हैं कि जिस टाइम वो कोई आ, क्या कहते हैं वायलेशन लॉ ऑफ लॉ हुआ है, यानी कि जो न्याय का जो उल्लंघन हुआ है वो उसी समय के कानून के तहत जो है वो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि वो जो कार्य किया है, अगर आज कार्य किया है तो जो कल कानून बन रहा है उसके तहत उसको सज़ा मिलनी चाहिए, ऐसा नहीं है। अगर वह काम जो है व्यक्ति आज किया है तो आज के दिन में जो कानून जो है लागू है उसी कानून के तहत उसको सज़ा मिलनी चाहिए। ठीक है, मेरी बात को आप समझ रहे होंगे। ये है एक्स पोस्ट फैक्टो लॉ, समझ रहे हैं। अब यहाँ पे डबल जियोपार्डी प्रिंसिपल क्या है इसको समझिए। कहने का मतलब ये है कि no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once, यानी अगर कोई व्यक्ति एक अपराध करता है तो उसके लिए उसको एक ही बार जो है वो दोषी होना चाहिए या उसके ऊपर आरोप उसको बनाया जाना चाहिए, समझ रहे हैं, या फिर उसके ऊपर क्या कहते हैं न्यायालय की जो प्रक्रिया है उसके ऊपर उसको उसको प्रोसिक्यूट किया जाना चाहिए। दो बार नहीं किया जा सकता वो। एक अगर गलत काम किया है, एक अपराध किया है तो उसके लिए एक ही बार उसके साथ जो प्रक्रिया है उसको किया जाएगा। ठीक है, अब बात आती है नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन। अब देखिए ये क्या है, no person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. कहने का मतलब ये है कि देखिए अब जैसे जो व्यक्ति अपराध किया है, ठीक है, अब वो कोई भी अपराध किया हो तो उसको कभी उसके ऊपर जो है दबाव या प्रेशर नहीं बनाया जा सकता कि वो खुद ही जो है अपने विरुद्ध जो है वो एक साक्षी का काम करे, एक विटनेस का काम करे, ऐसा नहीं किया जा सकता। उसके ऊपर प्रेशर नहीं बनाया जा सकता कि वो अपने ही अगेंस्ट जो है वो बातों को बोले या फिर जो है वो विटनेस बने। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इसके बारे में आप डिटेल वे में पढ़ भी सकते हैं, थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट है।
लीगल एस्पिरेंट्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम आगे बात करते हैं आर्टिकल 21 के बारे में। इसमें क्या बात करी गई है? Protection of life and personal liberty, यानी कि इसकी बात की गई है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की बात की गई है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। इसमें एक लंबी लिस्ट आपको मिलेगी, right to live with human dignity, बहुत सारी लिस्ट मिलेगी, तो आप उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। राइट टू हेल्थ है, राइट टू शेल्टर है, राइट टू प्राइवेसी है, जो ये आपका निजता का अधिकार है, इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने अब इसमें शामिल कर दिया। तो वही मैं आपको बताया राइट टू प्राइवेसी, ठीक है, राइट टू लाइवलीहुड, ये सभी किस में आते हैं? आर्टिकल 21 में आते हैं। अब आर्टिकल 21 में भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो क्या है? राइट टू एजुकेशन, जो शिक्षा का अधिकार है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों, कैसे इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं, इसको मैं बताता हूँ। देखिए, इसके तहत ये बात की गई है कि जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं उनको अनिवार्य व निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा दी जाएगी, ठीक है, यानी कि कंपलसरी जो है वो एलिमेंट्री एजुकेशन मिलना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि ये कब जो है जोड़ा गया था। तो ये एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, ये 2002 में जो है वो ऐड किया गया था, ठीक है। तो ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस अनुच्छेद के तहत जोड़ा गया था, तो ये था एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, छियासीवां संविधान संशोधन के तहत इसे जोड़ा गया था, ठीक है। I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ये एग्जाम में पूछता है तो आप इसको याद रखेंगे। ये कौन सा आर्टिकल है? अनुच्छेद 21 का, या ठीक है, या आर्टिकल 21, ये आप इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं अनुच्छेद 22 में, protection against arrest and detention in certain cases. अब देखिए, ये जो है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण, इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। 21 ए इंपॉर्टेंट है, 19 इंपॉर्टेंट है, फिर आपके लिए 20 बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लीगल एस्पिरेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है ये, और ये 21 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हम आगे चलते हैं। देखिए, इसमें मैंने डिस्कशन कर चुका है। देखिए, ये आपको एक फ़ोटो दिख रहा होगा, ठीक है। ये पिक किसकी बात कर रही है कि एक बच्चा है, एक चाइल्ड है, वो कोई काम कर रहा है, ठीक है। चाइल्ड लेबर का काम, चाइल्ड लेबर आपने सुना होगा, वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, ठीक है। तो इसकी बात की गई है किसमें, उसको आइए देखते हैं। आप इस इमेज को अच्छे से देख लीजिए। आइए आगे अब हम चलते हैं। देखिए, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन की बात किसमें की गई है, तो ये शोषण के खिलाफ जो अधिकार है ये आर्टिकल 23 और 24 में की गई है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। Prohibition of trafficking in human traffic in human beings and forced labour, यानी किसकी बात की गई है, मानव के दुर्व्यवहार और बलात्श्रम का प्रतिषेध की बात की गई है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 23। अनुच्छेद 24 में बात की गई है prohibition of employment of children in factories etcetera, यानी कि कारखानों इत्यादि में बच्चों के नियोजन पर प्रतिबंध की बात की गई। जो चाइल्ड लेबर वाला कंसेप्ट आता है वो इसी में आता है, ठीक है, कि चाइल्ड लेबर की जो बात की गई है उसकी जो प्रोहिबिशन की बात की गई है वो किस में की गई है, 24 में ही की गई है। तो ये दोनों आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन हमेशा बनते हैं, तो आप इसको बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे।
आइए अगले अधिकार की तरफ चलते हैं, अगले राइट की तरफ चलते हैं, right to freedom of religion की बात करते हैं, ठीक है। तो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार की बात हम करते हैं। तो आइए देखते हैं उससे पहले एक इमेज, ये आपको इमेज दिख रहा होगा। लोग कहते हैं कि इस धर्म के लोगों ने ऐसे ब्रेन वॉश कर दिया, तमाम यही कार्टून की तरफ एक आप इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पे राइट जो धार्मिक अधिकार हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आइए बात करते हैं आर्टिकल 25 में क्या है। तो आर्टिकल 25 में आपको क्या दिखेगा, आप देखिए सिंपली समझ सकते हैं। देखिए आर्टिकल 25 में क्या है, freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion की बात की गई है कि अंतःकरण व धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण व प्रचार करने की स्वतंत्रता की बात किसमें की गई है, तो अनुच्छेद 25 में बात की गई है कि आप किसी भी धर्म को बिल्कुल अबाध तरीके से बिना किसी बाधा के मान सकते हैं, उसका आचरण कर सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करी गई है अनुच्छेद 26 में freedom to manage religious affairs, यानी किसकी बात की गई है, धार्मिक गतिविधियों के प्रबंध का अधिकार की बात की गई है, ठीक है। अब बात आती है अनुच्छेद 27 की, freedom for from payment of taxes for promotion of any religion की बात की गई है, यानी कि किसी धर्म विशेष की अभिवृद्धि हेतु जो करारोपण यानी कि टैक्सेशन है उससे आपको जो है प्रतिबंध दिया, उस पर प्रतिबंध लगाया गया है। कि ऐसा नहीं कि कोई अगर जो धर्म विशेष की अभिवृद्धि हो रही है, वहाँ पे प्रमोशन हो रहा है तो वहाँ पे आप टैक्स लगाएंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। अब देखिए आर्टिकल 28 की बात करते हैं, हमारे इस वीडियो का ये लास्ट आर्टिकल है। ये क्या है, freedom from attending religious instruction और worship in certain educational institution, ठीक है। कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के संबंध में स्वतंत्रता की बात की गई है। तो इसमें बहुत कुछ इम्पॉर्टेंट है, जैसे ये आपको आर्टिकल 24 है, आर्टिकल 23 है, इधर से भी कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इन चारों आर्टिकल्स में से। तो ऐसे करके आपको समझना है और याद करना है, ठीक है। और देखिए याद करने का मेरे सेंस ये नहीं कि आप बिल्कुल रटेंगे, जब इनको आप अच्छे तरीके से समझेंगे तो आपको रटिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। इधर से भी कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ, नियर अबाउट ये हमेशा रैंडमली पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो आपको बिल्कुल याद रखना होगा। 14 में क्या है, 15 में क्या है, 16, 17, 18, और इसमें भी 17 जो है काफ़ी बार पूछा जाता रहा है, ठीक है। क्योंकि ये अनटचेबिलिटी की बात करता है, आप समझ समझ रहे होंगे, तो ये कई बार पूछा जाता रहा है एग्जाम्स में। 14 भी ऐसा ही इंपॉर्टेंट है, 15 भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन ये जो है यानी एक तरीके से मैं अगर किसी एक को इम्पोर्टेंट कह दूँ किसी एक को नहीं, तो ये बिल्कुल एक न्याय नहीं होगा, ये जस्टिस नहीं होगा। तो इसलिए मैं यही कहता हूँ कि सभी इम्पोर्टेंट हैं, हाँ थोड़े से कोई ज़्यादा थोड़े से कोई कम, तो इसलिए आप सभी को अच्छे से पढ़िए। I hope आपको चीज़ें समझ में ही होंगी। और इसी के साथ हम अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।